नमस्कार साथियों, NKNOWLEDGE STUDY LALIT की वीडियोज में आपका स्वागत है। साथियों, आप सब कैसे हैं? आशा करता हूं आप लोग भी अच्छे होंगे। साथियों, आज हम 10 महत्वपूर्ण सवालों के बारे में बात करेंगे। अगर आपको जवाब पता है तो कमेंट करें। वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें रोजाना ऐसी वीडियो को पाने के लिए। आपका पहला क्वेश्चन नंबर एक है, भारतीय संविधान की मूल कॉपी कहाँ रखी है? आंसर है, हमारे संविधान की मूल प्रति भारतीय संसद की लाइब्रेरी में हीलियम से भरे एक केस में रखी गई है और संविधान की मूल प्रति हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में हाथों से लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय रुपए के चिन्ह का डिजाइन किसने तैयार किया था? आंसर है, भारतीय रुपए के चिन्ह का डिजाइन उदय कुमार धर्मलिंगम ने किया था। वो आईआईटी गुवाहाटी में डिजाइन विभाग के हेड हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, बिना सिर के कॉकरोच एक सप्ताह तक जीवित क्यों रह सकता है? आंसर है, बिना सिर के कॉकरोच एक सप्ताह तक जीवित रह सकता है। इसका कारण यह है कि कॉकरोच अपने शरीर में छोटे-छोटे छिद्रों द्वारा सांस लेते हैं और वो अपने सिर के जरिए सांस लेने पर निर्भर नहीं होते हैं। जब उनका सिर कट जाता है तो वो कुछ दिन बाद भूख और प्यास की वजह से मर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है, किसी बच्चे के जन्म लेने के दस मिनट बाद दिमाग का विकास कितना होता है? आंसर है, किसी बच्चे के जन्म लेने के दस मिनट बाद उसमें इतने दिमाग का विकास हो जाता है कि वो यह समझ जाता है कि आवाज किस तरफ से आ रही है। क्वेश्चन नंबर पांच है, वह कौन सा कीट है जो जीभ से नहीं पैर से स्वाद लेता है? आंसर है, तितली एक ऐसा कीट है जो अपने पैर से स्वाद लेती है। क्वेश्चन नंबर छह है, मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकान होती है? आंसर है, लैक्टिक एसिड के मांसपेशियों में एकत्रित हो जाने के कारण हमें थकान होती है। क्वेश्चन नंबर सात है, ऐसी कौन सी चीज है जो जलती भी नहीं है और डूबती भी नहीं है? आंसर है, बर्फ न तो जलती है और न ही पानी में डूबती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस देश में राष्ट्रपति का कार्यकाल सिर्फ एक साल का होता है? आंसर है, स्विट्जरलैंड दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जहां राष्ट्रपति का कार्यकाल एक साल से ज्यादा नहीं होता है। साथ ही उन्हें दोबारा चुनाव लड़ने की अनुमति भी नहीं दी जाती है।
क्वेश्चन नंबर नौ है, वह कौन का जानवर है जो एक बार सो जाए तो दोबारा नहीं जागता? आंसर है चींटी अगर एक बार सो जाए तो दोबारा नहीं जगती। क्वेश्चन नंबर दस है, किस जानवर का दूध गुलाबी रंग का होता है? आंसर है हिप्पोपोटामस का दूध गुलाबी रंग का होता है। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। इसी तरह के वीडियो को रोजाना पाने के लिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर। तब तक आप मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।